बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Padhai Karo Online पर। आज की क्लास के माध्यम से फाइनली हम BA 5th semester के लिए geography यानी भूगोल का पूरा पूरा model paper question paper लेके आ चुका हूँ। साथ में इसको मैं सॉल्व भी कराता चलूंगा। आज की क्लास के माध्यम से जो है इसी को हम सॉल्व कराते चलेंगे, क्योंकि इसमें कि जितने भी क्वेश्चन हैं बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे सभी विश्वविद्यालय के लिए, जिसमें आपका जो है लिखित की परीक्षा होगी, आपका रिटर्न का एग्जाम होगा, या आपका जो है जैसा कि सभी को पता होगा आपका जो 5 सेमेस्टर आपका जो होता है फाइनल ईयर जो आपका होता है बीए का, और आपका 5 सेमेस्टर और आपका जो 6 सेमेस्टर होता है, सभी में जो है आपको प्रत्येक सब्जेक्ट का एक सब्जेक्ट का आपको जो है दो पेपर आपको देना पड़ता है। ये जो geography का जो मैं पेपर लेके आया हुआ हूँ ये आपका जो है फर्स्ट पेपर है, इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा आपका रीजनल आपका geography paper का टाइटल है, यही आपको पढ़ना पड़ेगा। ये सभी विश्वविद्यालय के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। यदि हम कुछ यूनिवर्सिटी की बात कर ले तो एम जे के वी पी आपका सी एच एम यू कानपुर विश्वविद्यालय हो गया, वी पी एस यू आपका पूर्वांचल विश्वविद्यालय हो गया आपका, ठीक है, एम जे पी आर यू आपकी हो गई, और भी बहुत सारी विश्वविद्यालय जैसे कि आपका एक हिसाब से देखा जाए तो माँ शाकंभरी विश्वविद्यालय सहारनपुर भी है, इसमें भी आपकी लिखित की परीक्षा कराई जाएगी। यूपी की जितने भी विश्वविद्यालय है सभी का सिलेबस सेम ही है, सभी का जो है कह सकते हो पैटर्न भी सेम है, इसलिए सभी विश्वविद्यालय के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। इसके मैंने सभी सब्जेक्ट जो है ऑलरेडी मैंने कवर कर दिया है model paper और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का वीडियो आप जाकर जरूर वॉच कीजिएगा। और इसमें एक आपको पेपर पढ़ना रहता है जिसको हम कहते हैं analytic ability and digital awareness, जो आपका जो है कंपलसरी का आपका पेपर होता है, जो आपका एमसीक्यू का पैटर्न आपका कराया जाता है, उसमें जो आपका कंपलसरी का पेपर होता है आपका एमसीक्यू का होगा, उसका एक ही पेपर आपको देना पड़ेगा। उसकी क्लासें मैंने जो है चैप्टर वाइज मैंने करा दी हैं, जाकर जरूर वॉच कीजिएगा। चलेगा, आज की क्लास के माध्यम से हम जो geography यानी भूगोल के जो है हम पेपर 1 पर आज हम चर्चा करेंगे। पूरा पेपर आपका इसी प्रकार का आपका आएगा, 2 घंटा आपका दिया जाएगा समय आपको करने को, और 75 नंबर के पूरा पूरा आपका पेपर रहेगा। पेपर आपका 3 खंडों में आपका विभक्त रहेगा। सबसे पहले मैं सेक्शन ए के प्रश्नों पर चर्चा करूंगा। तो इसका जो पहला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि जो है अर्बन प्लानिंग क्या होती है, क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण आपके एग्जाम में प्रश्न आएगा क्वेश्चन आपका। फिर आपका रीजियन जिसको हम प्रदेश कहते हैं, ये प्रदेश वाला क्वेश्चन बिल्कुल फंसेगा, 100% की गारंटी इस क्वेश्चन की। चलेगा, हम दोनों क्वेश्चन यहाँ से देखेंगे। पहले देखेंगे कि नगर जो है नियोजन क्या होता है, ठीक है, चलेगा। नगर नियोजन की हम बात करें तो जो है नगर नियोजन जो होता है किसी स्थान पर जो है कह सकते हो सभी जो है नई इमारतें होती हैं, सड़कें जैसे कि पार्क की जो है योजना बनाना। नियोजन का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ की योजना बनाना, उसको जो है कह सकते हो उसका निर्माण करना हो पर उस योजना के तहत, यही आपका जो है नियोजन कहलाता है। तो क्वेश्चन आपका दिया कि नगर नियोजन क्या होता है, तो नगर नियोजन जो होता है किसी स्थान पर सभी नई इमारतें जो है नई सड़कें और जो है पार्कों की जो है योजना और जो है डिजाइन है, ताकि उन्हें जो है वहाँ रहने वाले लोगों के लिए जो है आकर्षण और जो है सुविधाजनक जो है बनाया जा सके, यही आपका जो है नगर नियोजन कहलाता है। इतनी आपको परिभाषा आपको लिख देना, क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। अगला देखिएगा कि प्रदेश क्या होता है, रीजन क्या होता है, क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण, इसको भी हम देखेंगे। प्रदेश की हम बात करें तो प्रदेश एक जो है एक क्षेत्रीय इकाई होता है जिसके अंतर्गत जो है विशिष्ट तथा जो है समान लक्षण इसमें जो है पाए जाते हैं और अपने विशिष्ट अभिलक्षणों के कारण जो है यह जो है अन्य भूभागों से जो है भिन्न होता है और एक प्रदेश के अंतर्गत जो है किसी एक या फिर जो है अनेक तत्वों की जो है समानता पाई जाती है। जो प्रदेश होता है इसमें जो है बहुत सारी जो है समानता पाई जाती है, एक तत्व पर या फिर जो है बहुत सारी समानता पाई जाती है। विभाजन के जो है किसी निश्चित आधार पर जो है जितनी दूरी तक जो है समानता या फिर जो है समरूपता पाई जाती है उसे एक जो है प्रदेश के अंतर्गत जो है शामिल किया गया है। ये जो प्रदेश होता है, ठीक, इसमें बहुत सारी जो है समानता पाई जाती है, इसके तत्व पाए जाते हैं समानता की। तो ये जो समरूपता इसमें जो पाया जाता है एक निश्चित आधार पर, तो यही आपका जो है प्रदेश कहलाता है। इस, इसी, इसी के अंतर्गत शामिल किया गया है इसको। और इस प्रकार जो है प्रदेश की जो है इसमें जो है बहुत सारी विशेषताएं नीचे लिखी हुई हम समझेंगे इनको। चलेगा, यहाँ से परिभाषा आपको इतनी आपको तैयार कर लेना है जो कि यहाँ से लिखी हुई है कि पृथ्वी तल की जो है वह इकाई, पृथ्वी तल की वह इकाई जो अपने विशिष्ट अभिलक्षणों के कारण जो है अपने समीपवर्ती अन्य जो है इकाई क्षेत्रों से जो है भिन्न समझा जाता है, प्रदेश कहलाता है। इतनी आपको परिभाषा तैयार कर लेना भी, यही आपको डिफरेंस आपको लिख देना। क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण, एग्जाम में फंसेगा जरूर क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंट। अगला देखिएगा, सतत विकास क्या आता है, इस क्वेश्चन की हंड्रेड परसेंट की गारंटी आपके जो है शॉर्ट में देखने को मिले या फिर लॉन्ग में देखने को मिले, मिलेगा क्वेश्चन बिल्कुल आपको, ठीक है, इसको भी रट लीजिएगा। अगला देखेंगे कि जो है फंक्शनल आपका रीजन्स क्या होता है, जिसको जो है हम, हाँ, इसको जो है फंक्शनल आपका जो है प्रदेश कहते हैं। ये क्या होता है क्वेश्चन ये भी महत्वपूर्ण, हम दोनों क्वेश्चन अब देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे जो है सतत विकास क्या होता है, जिसको हम सस्टेनेबल आपका डेवलपमेंट कहते हैं। क्वेश्चन ये भी महत्वपूर्ण है, चलेगा। सतत विकास क्या होता है इसको बारे में हम समझेंगे सबसे पहले। तो सतत विकास जो होता है जो है मौजूदा पीढ़ी, यानी जो हम इसमें जो जी रहे हैं मौजूदा जो पीढ़ी प्रेजेंट टाइम की, इसकी ज़रूरतों को पूरा करना, हमारी जो ज़रूरतें हम इसको पूरा करें और साथ में जो हमारी आने वाली जो पीढ़ी है, हमारी जो बाल बच्चे हैं, उनके लिए भी जो है कह सकते हो उनकी भी जो है ज़रूरतें पूरी हो सके, तो यही आपका सतत विकास कहलाता है। इतनी आपको परिभाषा लिख दीजिएगा। यही आपका इसमें लिखा भी हुआ है कि मौजूदा पीढ़ी की जो है ज़रूरतों को पूरा करना और साथ ही यह सुनिश्चित करना कि जो है आने वाली जो पीढ़ियाँ जो है इनकी भी जो है ज़रूरत जो है पूरी हो सके, यही आपका सतत विकास कहलाता है। इसके जो है तीन इसके प्रमुख जो है इसको क्षेत्र होते हैं, इसमें जो है आर्थिक होता है, पर्यावरणीय और जो है सामाजिक, इसके तीन जो प्रमुख क्षेत्र माने गए हैं। मैं इतनी आपको परिभाषा लिखना सतत विकास की। अगला देखिएगा, चलेगा। अगला ऑप्शन आपका दिया कि फंक्शनल आपका प्रदेश क्या होता है, जिसको हम कार्यात्मक प्रदेश क्षेत्र कहते हैं, फिर प्रदेश कहते हैं। तो इसकी हम बात कर ले तो किसी जो है केंद्रीय बिंदु के, ये जो होता है कार्यात्मक क्षेत्र, किसी जो है केंद्रीय बिंदु जो आपका सेंट्रल का बिंदु होता है बीच का, ठीक है, आसपास का वह क्षेत्र होता है। केंद्रीय बिंदु जो है यानी किसी केंद्रीय बिंदु के जो है आसपास का वह क्षेत्र, मान लो कोई आपका ये गोला दिया हुआ है, इसका जो बीच में जो केंद्र दिया हुआ है, इसके जो आसपास ये जो एरिया दिया हुआ है, इसके आसपास का जो क्षेत्र है होता है, और जहाँ कोई गतिविधि होती है, यानी इसके जो किनारे जो एरिया दिया हुआ है इसमें जो गतिविधि होती है, ठीक है, इसमें जो मूवमेंट होता है, तो यही आपका जो है कार्यात्मक जो है क्षेत्र कहलाता है। इतनी हमको परिभाषा लिख दीजिएगा। और भी लिखा हुआ कि यह क्षेत्र जो है किसी फंक्शन के कारण जो है मौजूद होता है और इसे जो है नोडल क्षेत्र भी कहा जाता है। ये जो क्षेत्र होता है कार्यात्मक क्षेत्र, इसको जो है नोडल क्षेत्र भी इसको कहा जाता है। और कार्यात्मक क्षेत्र में जो है कार्य, वाणिज्य, सामाजिक और जो है राजनीतिक ये जो है भी जो है कार्य हो सकते हैं, जो फंक्शनल कार्य होते हैं ये जो है वाणिज्य भी हो सकते हैं, सामाजिक भी कार्य हो सकते हैं, क्षेत्र हो सकते हैं, कार्य का मतलब यहाँ से क्षेत्र हो सकते हैं, प्रदेश हो सकते हैं और राजनीतिक भी हो सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, चलेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया कि जो है भारत के जो है विकास केंद्रों को जो है कितने स्तरों में जो है विभाजित किया गया है, ये क्वेश्चन दिया हुआ है। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि आर्थिक विकास के जो है रोस्टो के जो है मॉडल की आपको जो है कितनी अवस्थाएं इन्होंने बताई है, इसको आपको बताना है। चलेगा, हम दोनों क्वेश्चन देखेंगे। चलेगा, भारत में जो है तीन जो है स्तरीय शासन प्रणाली है। भारत में जो शासन प्रणाली है तीन स्तर की है। एक जिसको आपने कहा होगा केंद्र सरकार होती है, जो ऊपर की सरकार सबसे ऊंची होती है। फिर राज्य सरकार होती है, उसके नीचे जो होती है स्थानीय सरकार होती है। तो केंद्र सरकार सबसे बड़ी होती है, उसके बाद आपकी राज्य सरकार आती है जो डिस्ट्रिक्ट वाइज होती है, और इसके बाद जो है आपका होता है जिला वाइज। ठीक है, इस तरह से आपको जो है इसको जो है तीन जो है स्तरों में बांटा गया है। इतना आपको लिख दीजिएगा। इन सभी के बारे में आप हेडिंग छोड़ छोड़ कर भी लिख सकते हैं, तो लॉन्ग में क्वेश्चन पूछेगा तो। चलिए अगला देखिएगा, आर्थिक विकास के जो है रोस्टो मॉडल के जो है इन्होंने जो है पांच इन्होंने जो है अवस्थाएं बताई नहीं बताई हैं इन्होंने पांच कंडीशन इन्होंने बताई हैं। तो इसमें कौन कौन सी कंडीशन उन्होंने बताई है? पहली बताई कि पारम जो है पारंपरिक समाज, और दूसरी जो है जो है उड़ान भरने की जो है पूर्व शर्तें, और उड़ान भरना, और परिपक्वता की ओर जो है बढ़ना, और उच्च जन जो है उपभोग का युग। इन्होंने पांच इसकी अवस्थाएं बताई हैं। इतनी आपको अवस्थाएं इनकी लिख दीजिएगा बस। अगला देखेंगे, अगला ऑप्शन भी आपका दिया हुआ है कि जो है प्रादेशिक जो है असमानता। असमानता का मतलब क्या होता है? जो समान ना हो, यानी समानता जिसमें ना पाई जाती हो, तो ऐसे जो है प्रदेश क्या उन होते हैं आपको बताना है। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि विकास जो है सूचकांक कितने प्रकार के होते हैं, जिसको हम सूचक कहते हैं, फिर सूचकांक कहते हैं। तो विकास जो है सूचक कितने प्रकार के होते हैं, क्वेश्चन भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसको हमें डेवलपमेंट इंडिकेटर्स कहते हैं। और फिर क्वेश्चन दिया हुआ कि अल्प विकास। अल्प विकास का मतलब क्या होता है कि अल्प माने होता है थोड़ा विकास, जो पूर्णतः विकास जिसका ना हुआ हो वो आपका अल्प विकास कहलाता है। चलेगा, हम तीनों क्वेश्चन देखेंगे। पहले प्रादेशिक असमानता देखेंगे। चलेगा, प्रादेशिक असमानता की हम बात करें तो किसी देश के जो है अलग अलग क्षेत्रों के संसाधनों, अवसरों और जो है आर्थिक विकास, इसका जो है असमान जो है वितरण, असमान का मतलब जो है इन सभी में जो है समानता ना पाई जाती हो तो ये आपका जो है असमानता प्रादेशिक कहलाता है। इतनी आपको परिभाषा लिख दीजिएगा। और इससे जो है जीवन स्तर में जो है भी जो है असमानता आती है, काफ़ी इसमें जो है कह सकते हो एक असमानता रहती है। असमानता का मतलब यही होता है कि सभी व्यक्तियों को जो है बराबर जो है अवसर ना मिले, जो सुविधाएं होती है चाहे संसाधन की हो या फिर अवसरों की या फिर जो है आर्थिक विकास की हो, तो सभी को जो है बराबर जो है इनकी सुविधाएं ना मिले और जो है असमानता रह जाए, तो यही आपका जो है आपका प्रादेशिक असमानता कहलाती है। इतनी आपको परिभाषा लिख दीजिएगा। इसके बहुत सारे यहाँ से उदाहरण भी दिए हुए हैं, जैसे कि भारत में जो है कई राज्य जो है विकास की प्रक्रिया में जो है आगे बढ़ गए हैं और कई राज्य जो है पीछे भी रह गए हैं। तो ये सब उदाहरण है प्रादेशिक असमानता का। और भी देखिएगा जो कि इसमें उदाहरण दिए कि भारत में जो है ग्रामीण और जो है शहरी दोनों स्तरों पर जो है लोगों के जीवन में जो है काफ़ी इसमें जो है अंतर हुआ है, अंतर है, ठीक है, क्योंकि ग्रामीण का जीवन अलग है लोगों का और शहर वालों को अलग है। तो ये सारी जो है असमानता कह सकते हो पाई जाती है। इसको भिन्न जो विविधता कहते हैं, इसको असमानता नहीं कहते, लेकिन ये कहीं ना कहीं जो है उसी का एक उदाहरण है। और देखिए तो हम तो भारत में जो उत्पादन क्षेत्र में सभी लोगों की जो है पर्याप्त भागीदारी नहीं है, यह भी कहीं ना कहीं सक, कह सकते हो एक उसका। और असमानता की दृष्टि से जो है दृष्टिकोणों से जो है देखा जा सकता है कि आय जो है असमानता, असमानता को मापने का सबसे जो है आम तरीका है और यह जो है इस बात को दर्शाती है कि जो है आबादी में जो है आय किस हद तक जो है समान रूप से जो है वितरित की जाती है, ये भी निर्भर करता है। और भारत में जो है असमानता के जो प्रमुख कारण की हम बात कर रहे हैं तो इसमें जो है गरीबी इसका बहुत बड़ा प्रमुख कारण है और जो है यानी आपका लिंग है ये भी आपका बहुत मायने रखता है, धर्म भी इसका बहुत बड़ा कारण है और जात भी सारी जो है असमानता के कारण है, ठीक है, चलेगा। अगला देखिएगा कि मानव विकास के जो है सूचक की जो है आपको जो है यहाँ से प्रमुख जो सूचक है इंडिकेटर्स इसकी आपको लिखना है विशेषताएं। क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण, कौन कौन से इसके जो है इंडिकेटर हैं मानव जो है विकास के, चलेगा। इसका जो पहला इसमें सूचक है वो है आपका जीवन जो है प्रत्याशा। तो जीवन प्रत्याशा क्या होता है इसकी हम बात करें तो ये जो होता है यह एक जो है व्यक्ति के जीवन काल की जो औसत जो लंबाई को दर्शाता है और यह जो है व्यक्ति के जो है स्वास्थ्य सेवाओं जैसे कि पोषण हो गया, जीवन स्तर उसका कैसा है व्यक्ति की, उसकी गुणवत्ता को जो है एक कह सकते हो इसका इंडिकेटर होता है, एक संकेतक होता है ये आपका जो है जीवन प्रत्याशा। दूसरे दिन इसके जो है सूचक की बात करें तो शिक्षा, शिक्षा जो है शिक्षा यह जो है प्रणाली की गुणवत्ता और जो है लोगों के शिक्षा के स्तर को जो है दर्शाता है कि व्यक्ति का जो है साक्षरता स्तर कितना है, स्कूली शिक्षा है उसकी या फिर जो है उसने जो है हाई लेवल की जो है ग्रेजुएशन प्राप्त की है, तो ये इसको जो है दर्शाता है। अगला देखिएगा प्रति व्यक्ति आय क्या है कि व्यक्ति जो है प्रति व्यक्ति कितनी आय कमाता है, प्रति यानी व्यक्ति आय कितनी है, व्यक्ति कितना कमाता है, ये सब निर्भर करता है।
फिर अगला स्वास्थ्य, यानी स्वास्थ्य से ये मतलब है कि जो है लोगों के स्वास्थ्य को स्तर को ये दर्शाता है कि व्यक्ति जो है का स्वास्थ्य कैसा है, उसकी जो है शिशु की मृत्यु दर कितनी है, उसमें जो है जन्म दर कितने है, तो ये सब चीज़ों को दर्शाता है। साथ में जो है रोग जो है संक्रमण रोगों की जो है दर को भी ये जो है मापता है, उसका मेजरमेंट करता है। अगला देखिएगा लिंग समानता, यह जो है लिंग के आधार पर जो है असमानता के स्तर को जो है दर्शाता है लिंग के आधार पर, जिससे कि यह जो है शिक्षा, स्वास्थ्य और आर्थिक भागीदारी में जो है लैंगिक समानता को भी जो है मापता है। मानव गरिमा, यह जो है लोगों की गरिमा स्वतंत्रता स्तर को जो दर्शाता है और यह जो है अभिव्यक्ति की जो है स्वतंत्रता, सभा की स्वतंत्रता और धर्म की स्वतंत्रता जैसे जो है कारकों को भी जो है इस मापन करती है। और देखिएगा जो कि पर्यावरणीय जो स्थिरता भी दी हुई है, यह जो है पर्यावरण की स्थिति और उसकी जो क्षमता को, ठीक है, उसको दर्शाता है। और यह जो है जलवायु परिवर्तन जैसे हो गया, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, बहुत सारे कारकों को भी जो है मेजरमेंट करती है, मापती है। अगला फिर इसमें और पॉइंट दिया हो कि सामाजिक सुरक्षा क्या होती है। सामाजिक सुरक्षा के दृष्टि बिंदु की बात करें तो यह जो है लोगों की जो सामाजिक स्तर की जो सुरक्षा होती है, जैसे कि यह जो है बेरोजगारी लाभ, स्वास्थ्य बीमा, पेंशन योजना, ये सब कार्य जो कार्य होते हैं इनको भी जो है इसका मापन करता है, मेजरमेंट करती है। फिर लास्ट में दिया कि सामाजिक जो है समावेश, तो यह जो है समाज में सभी लोगों के जो है समावेश का जो है स्तर दर्शाता है कि जो है यह जो है जातीयता कि व्यक्ति किस जात का है, धर्म, उसका लिंग के आधार पर जो है भेदभाव स्तर को जो है मापता है। ठीक है, इस तरह सबको लिखना है। अगला देखिएगा अल्प विकास का क्वेश्चन, बहुत ही महत्वपूर्ण एग्जाम में फंसेगा क्वेश्चन है, चलेगा। अल्प विकास की हम बात करें तो जब किसी देश का विकास जो है दूसरे देशों की तुलना में या फिर मुकाबले जो है उसका विकास जो है कम होता है तो उसको जो है हम अल्प विकास कहते हैं। तो अल्प विकास क्या होता है, एक ही बार में आपको हेडिंग तैयार हो जानी चाहिए, वैसे ज़्यादा कठिन क्वेश्चन है भी नहीं। तो अल्प विकास क्या होता है कि जब किसी देश का जो है विकास दूसरे देश की जो है मुकाबले अभी उसकी तुलना में विकास कम होता है तो उसको जो है हम अल्प विकास कहते हैं। इतनी आपको परिभाषा तैयार कर लेना है। अल्प विकास के यानी जो देश होते हैं उसके बहुत सारे कारण भी होते हैं। तो अल्प विकास के कारण क्या होते हैं एग्जाम में पूछ सकते हैं। तो इसमें जो है असमान जो है व्यापार संबंध इससे इसका कारण है, और पूंजी निवेश में जो है असमानता भी कारण है, ऐतिहासिक कारण भी है, और जो है संस्थागत कारण भी है, रचनात्मक कारण और तकनीकी ज्ञान का अभाव ये भी इसका कारण है। ठीक है, इस तरह से आपको लिख दीजिएगा, चलेगा। और भी कारण जैसे कि जो है इन देशों की जो है जनसंख्या बढ़ने की रफ्तार जो है बहुत जो है तेजी होती है। अल्प जो देश होते हैं, अल्प विकसित जो विकसित नहीं होते हैं तो उनकी अधिकतर आपने देखा होगा उनकी जो जनसंख्या होगी देश की अधिक होगी। ठीक है, उनकी जो देश की जनसंख्या होगी, क्योंकि देश को विकसित करने में कहीं कहीं ना कहीं देखा जाए तो देश की जो जनसंख्या होती है, यदि ज़्यादा जनसंख्या होगी तो उसको प्रभावित करती है देश को विकसित करने में, तो ये भी इसका एक कारण है। और जो है इन देशों की जनसंख्या का घनत्व जो है बहुत ज़्यादा होता है, और इन देशों में जो ज़्यादातर लोग जो है गाँव में रहते हैं, ये भी इसका कारण है। और इन देशों में जो जनसंख्या का बड़ा हिस्सा जो है कृषि से जुड़ा होता है। तो यही जो है अल्प विकसित के हो, देश होने के बहुत सारे कारण हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया। इस तरह से आपको लिख दीजिएगा। अगला देखिएगा फिर यहाँ से आपका सेक्शन आपका बी आपका स्टार्ट हो गया, इसमें टोटल आपके जो है सात परसेंट पूछेंगे, इससे आपको केवल चार ही करना रहेगा। मैं सातों क्वेश्चन करा दूंगा, जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो। आप चाहे तो इन सभी प्रश्नों को अपने सीरीज या नोट्स वगैरह आपने खरीदा होगा या अभी नहीं खरीदा होगा तो आप ले लीजिए, या फिर नहीं खरीद रहे तो भी कोई दिक्कत नहीं, मैं जल्द ही जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का वीडियो में अपलोड कर दूंगा, जिससे आपका पूर्णतः पूरा पेपर क्लियर हो जाए, कोई भी क्वेश्चन आपका बाहर से देखने को ही ना मिले। चलेगा, सेक्शन बी के हम देखेंगे। इसका जो पहला क्वेश्चन आपका देखिए, प्रादेशिक जो है नियोजन का अर्थ आपको बताना क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, जैसे कि रीजन प्लानिंग आपको पहले मैंने आपको क्वेश्चन करा था, इसके उद्देश्यों का भी आपको वर्णन करना क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। फिर दूसरा क्वेश्चन देखेंगे कि भारत को जो है पी आपका सेन गुप्ता ने जो है कितने नियोजन प्रदेशों में इसको विभक्त किया है, ये भी आपको बताना है। दोनों क्वेश्चन हम देखेंगे बारीकी से। तो प्रादेशिक नियोजन का मतलब क्या होता है, इसको मैंने आपको कराया था, लेकिन यहाँ से फिर हम देखेंगे। यानी प्रादेशिक जो नियोजन होता है किसी खास क्षेत्र में भूमि और जो है संसाधनों के इस्तेमाल और विकास के लिए जो योजना बनाई जाती है उसको जो लागू किया जाता है, तो यही आपका जो प्रादेशिक नियोजन कहलाता है। तो प्रादेशिक नियोजन क्या होता है, किसी खास क्षेत्र में भूमि और जो है संसाधन के इस्तेमाल और विकास के लिए जो योजना बनाई जाती है किसी कार्य को करने के लिए, उसको लागू किया जाता है, तो यही आपका प्रादेशिक नियोजन कहलाता है। इतनी हमको परिभाषा लिख दीजिएगा। और प्रादेशिक नियोजन के जरिए जो है किसी क्षेत्र में मौजूद जो है अवसरों, उसकी चुनौतियों की जो है पहचान की जाती है, और इसके बाद जो है उस क्षेत्र के लोगों के जो है जीवन की जो है गुणवत्ता को जो है बेहतर बनाने के लिए जो है राजनीतिक फैसले के लिए जो है भी जो है लिए जाते हैं। और इसके जो है कुछ बहुत सारे फायदे हैं, जैसे कि हम फायदों की बात करें तो जो है इससे जो है स्थानीय संसाधनों का जो है समान रूप से जो है इस्तेमाल होता है, और इससे जो है स्थानीय स्तर पर जो है आर्थिक विकास भी जो है तेज़ी से होता है, और जो है इससे जो है क्षेत्रीय असंतुलन जो है खत्म हो जाता है, जो क्षेत्र का जो असंतुलन होता है, इनबैलेंस होता है, अनबैलेंस, वो भी आपका खत्म हो जाता है, और इससे जो है उचित और जो है चौमुखी विकास भी होता है। चलेगा, ये हो गया। फिर इसके जो है बहुत सारे कैसे इसके उद्देश्य के बारे में हम देखेंगे। चलेगा, अभी प्रादेशिक नियोजन मैंने आपको बता दिया कि किसी क्षेत्र के विकास में जो है सुधार के लिए कार्यात्मक क्षेत्रों का जो है निर्माण करना और उससे जो है वस्तुओं को जो है सही जगह रखना, ये भी आपका जो है, ये भी परिभाषा जो है प्रादेशिक नियोजन की है। जो आपको अच्छी लगी आपको लिख दीजिएगा। इसके उद्देश्यों की हम बात कर लें तो सामाजिक और आर्थिक समस्याओं का जो है संतुलन का समाधान जो है ये सुनिश्चित करना इसका कार्य है, और पर्यावरण की रक्षा करना भी इसका जो है एक प्रमुख कार्य है, इसका उद्देश्य है। और लोगों की जरूरतों को जो है पूरा करना ये भी इसका उद्देश्य है प्रादेशिक नियोजन का। और जो है क्षेत्रों के अवसरों और चुनौतियों की जो है पहचान करना ये भी इसका उद्देश्य है। और क्षेत्रों के लोगों को के जो है जीवन की गुणवत्ता यानी उसके जो क्वालिटी उसको बढ़ाना ये भी इसका उद्देश्य है। क्षेत्र के लिए जो है एक जो है टिकाऊ भविष्य जो है सुनिश्चित करना ये भी इसका क्षेत्र है। और स्थानीय आपका संसाधनों का जो है समान रूप से इस्तेमाल करना ये भी इसका जो है उद्देश्य है, इसका आयाम है। और देखेंगे क्षेत्रीय जो है असंतुलन को जो खत्म करना, जो क्षेत्रीय जो असंतुलन जो अनबैलेंस है उसको भी खत्म करना, और जो है उचित और चौमुखी विकास पर जो है ध्यान केंद्रित करना। तो ये सारे इसके उद्देश्य आपको लिख दीजिएगा हेडिंग छोड़ छोड़ कर, क्योंकि लॉन्ग में क्वेश्चन था इसलिए मैंने काफ़ी इसको लॉन्ग में बताने का प्रयास भी किया।
थोड़ा सा और यहाँ से देखेंगे जो कि आपका देखिए प्रादेशिक नियोजन में जो है स्थानीय अधिकार क्षेत्र की जो सीमाओं के जो है आगे के जो है मुद्दे को भी जो है संबंधित इसमें जो है किया जाता है, जैसे कि जो है परिवहन और जो है वाटर शेड संरक्षण भी इसी में जो है शामिल है। चलेगा, अगला हम देखेंगे क्वेश्चन जो कि दिया हुआ था कि सेन गुप्ता और जो है जो सेन गुप्ता जो है ये एक हिसाब से देखा जाए तो एक सदायुग के जो है अध्ययन पर एक आधारित एक जो है प्रबंध इन्होंने प्रकाशित किया था और जिसमें जो है भारत को इन्होंने जो है जो है चार आपका दीर्घ यानी माइक्रो और ग्यारह जो है मेगा और जो है साठ लाख यानी माइक्रो जो है क्षेत्रों में जो है इन्होंने जो है इसको बांटा था। इतनी आपको देख लीजिएगा क्वेश्चन महत्वपूर्ण, इससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा नहीं जाएगा, मैंने आपको शॉर्ट में इसीलिए इसको मैंने कराया है। अगला देखो, विकास ध्रुव सिद्धांत की आपको विस्तृत आपको विवेचना करना है आपका कि ग्रोथ पोल थ्योरी क्या है। क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण एग्जाम में फंसेगा, इसके आपको विस्तृत आपको व्याख्या करना है। फिर अगला क्वेश्चन कहते हैं कि राजस्थान के जो है थार मरुस्थल के जो है प्रादेशिक यानी भौगोलिक जो प्रदेश है इसका आपको जो है संक्षिप्त आपको वर्णन करना। क्वेश्चन ये भी महत्वपूर्ण, दोनों क्वेश्चन देखेंगे अब। तो विकास ध्रुव सिद्धांत क्या है इसको बारे में हम देखेंगे। तो किसी प्रदेश के बारे में जो है एक सिद्धांत है ध्रुव, ये जो विकास ध्रुव सिद्धांत क्या है, ये एक प्रदेश के बारे में जो एक कह सकते हो उसके विकास के बारे में जो उसका डेवलपमेंट होता है उसका एक सिद्धांत है। और यह जो सिद्धांत है इस सिद्धांत के मुताबिक जो है किसी प्रदेश का एक जो है सबसे बड़ा विकास केंद्र होता है, यानी कोई जो प्रदेश होता है, कोई जो एक इस, आपका रीजन होता है उसका जो है विकास का एक सबसे बड़ा जो केंद्र ये होता है और जिससे जो है विकास ध्रुव कहा जाता है। तो विकास ध्रुव क्या है कि विकास ध्रुव क्या है, किसी जो है प्रदेश का एक जो है सबसे बड़ा जो है ये विकास केंद्र है जिसे जो है विकास ध्रुव कहा जाता है। और इस केंद्र के जो है प्रभाव से प्रदेश के अन्य विकास केंद्रों का जो है विकास होता है और पूरे देश के विकास को जो है ये जो है एक गति मिलती है, एक स्पीड मिलती है, एक प्रगति मिलती है। तो इस तरह से इसकी परिभाषा लिख दीजिएगा। और इस सिद्धांत को जो है फ्रांसीसी क्षेत्रीय अर्थशास्त्री आपके फ्रोकोइस आपका पेरेक्स हाँ परोक्स ने जो है सन उन्नीस सौ जो है पचपन में जो है इसको जो है विकसित किया था। इतनी आपको परिभाषा आपको लिख दीजिएगा, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं। चलिए यहाँ से फिर सेक्शन सी आपका स्टार्ट हो गया। तो इसके हम प्रश्नों की बात करें तो टोटल इसमें आपके चार प्रश्न आपके दिए हैं, जिसमें से आपको केवल दो ही प्रश्न आपको करना रहता है, फिर एक प्रश्न आपको करना रहता है। मैं चारों क्वेश्चन यहाँ से करा रहा हूँ जिससे आपको कोई भी दिक्कत ना हो और आपका सेक्शन सी भी आपका जो है इन्हीं प्रश्नों से आपका क्लियर हो सके। चलिएगा प्रश्नों को हम बढ़ाएंगे, जिसका इसका पहला क्वेश्चन आपका दिया कि भारत में जो है पंचायती राज प्रणाली की जो है आवश्यकता और उसके महत्व की आपको चर्चा करना। क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसके बारे में हम देखेंगे। ठीक है, चलिएगा भारत में पंचायती राज और प्रणाली की जो है आवश्यकता, इसके महत्व की हम बात कर लें तो इसकी बहुत सारी आवश्यकता है, जैसे कि जो है जो पंचायती राज प्रणाली के जरिए जो है जो है शासन में जो है आम लोगों की जो है भागीदारी सुनिश्चित होती है और इससे जो है सुदूर, जो सुदूर के जो ग्रामीण इलाके में जो है लोग भी जो है लोकतांत्रिक संगठन में जो है दिलचस्पी जो है ये होते हैं। ठीक है, इस तरह सबको इसका पहला इसका जो है आवश्यकता इसके महत्व लिखना। फिर दूसरा दिया हुआ है कि पंचायती राज प्रणाली से जो है स्थानीय लोगों को जो है अपनी जगह की जो है परिस्थितियाँ, समस्याओं और जो है चुनौतियों की जो है बेहतर जानकारी मिलती है और इससे जो है निर्णय लेने में गड़बड़ी की जो है संभावना कम होती है। और यदि हम अगले इसके महत्व की बात करें तो पंचायती राज से जो है महिलाओं को जो है मुख्य धारा में जो है शामिल होने में जो है मदद मिलती है और महिलाओं को जो है न्यूनतम एवं जो है एक तिहाई आरक्षण भी जो है दिया जाता है पंचायती राज के तहत। और पंचायती राज में जो है ज़मीनी स्तर पर जो है लोकतंत्र की भावना जो है बढ़ती है। जो पंचायती राज है इसमें जो है ज़मीनी स्तर पर जो है लोकतंत्र की जो भावना है ये जो है बढ़ती है, जागृत होती है लोगों के प्रति। अगला देखिएगा कि पंचायती राज प्रणाली से जो है ग्रामीण क्षेत्रों में जो है सद्भाव जो है बढ़ता है, सद्भावना की भावना जो है ये बढ़ती है पंचायती राज से। अगला देखिएगा कुछ इसमें आपका दिया बिंदु की पंचायती राज प्रणाली से जो है ग्रामीण क्षेत्रों में जो है बुनियादी सेवाओं की जो है डिलीवरी जो है बेहतर होती है और पंचायती राज प्रणाली से जो है सामाजिक न्याय को जो है बढ़ावा भी जो है मिलता है। क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, इन सभी इस तरह से आपको इसके महत्व का आपको लिख देना है। अगला भी महत्व दिया कि पंचायती राज प्रणाली से जो है ग्रामीण क्षेत्रों में जो है आर्थिक सशक्तिकरण के जो है अवसर मिलते हैं, कुछ ये भी महत्वपूर्ण इसमें बिंदु है। अगला देखिएगा कि पंचायती राज को जो है साल उन्नीस सौ बानवे में जो है तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के जरिए जो है संविधान में जो है जगह दी गई है इसको। तो इतना ही आपको लिख देना है, इसके महत्वपूर्ण कार्य आपको नंबर मिल जाएंगे। अगला देखिएगा कि बहुउद्देशीय जो है नियोजन से आप क्या समझते हैं, जिसको जो है मल्टी लेवल जो है प्लानिंग कहते हैं। क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण, पिछले साल भी क्वेश्चन कॉमन रहा, सभी विश्वविद्यालय में आपका पूछा भी गया है, इसको भी देखेंगे हम। फिर दूसरा इसमें आपका क्वेश्चन दिया कि विकास को जो जो है विस्तार पूर्वक आपको समझाना है, तो आपका डेवलपमेंट क्या होता है इसको जो है आपको विस्तार पूर्वक आपको समझाना है। क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण, साथ में इसके जो प्रभावित करने वाले क्या कारक हैं यह भी आपको बताना। क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण, दोनों एग्जाम में फंसेंगे। चलेगा, पहले हम बहुउद्देशीय जो है नियोजन हम देखेंगे। तो बहुउद्देशीय यदि हम नियोजन की बात कर ले तो ये जो है एक ऐसी जो है नियोजन प्रणाली है। नियोजन का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ की व्यवस्था करना, ठीक है, प्रबंध करना, जैसे जो आवश्यकता के अनुसार, तो आपका नियोजन कहलाता है। तो ये जो है नियोजन एक जो है जो बहुस्तरीय जो नियोजन है, ये एक ऐसी नियोजन प्रणाली है जिसमें जो है आपका राष्ट्रीय स्तर के लेकर, राष्ट्रीय स्तर से इसमें लेकर जो है स्थानीय स्तर तक जो है सरकार में कई जो है स्तर शामिल होते हैं। तो यही आपका जो है बहुस्तरीय आपकी योजना होती है, नियोजन होती है। और यह जो है सुनिश्चित करने का एक जो है तरीका भी होता है कि नियोजन जो है समन्वित और जो है व्यापक तरीके से किया जाए। और यह जो है यह भी सुनिश्चित करता है कि सभी हितधारकों की जो है ज़रूरतों को जो है ध्यान में रखा जाए। तो ये भी जो है बहुत ही महत्वपूर्ण रहता है। तो इस तरह से इसकी आपको परिभाषा आपको यहाँ तक लिख दीजिएगा।
चलेगा। यहाँ से थोड़ा सा और हम भी देखेंगे कि बहुउद्देशीय नियोजन का मतलब होता है कि नीतियों के जो विकास, आपका कार्यान्वयन, आपका प्रभावशीलता, जवाबदेही का जो है इसमें जो है अध्ययन करने के लिए एक वैचारिक जो है दृष्टिकोण है। यह जो है मान्यता से जो है अलग है और जो है राष्ट्रीय सरकार ही जो है प्रमुख नीति निर्माण इकाई है इसकी। और बहुस्तरीय नियोजन में जो है औपचारिक सरकार के जो है विभिन्न स्तरों में को जो है टाइप और संस्थाओं के रूप में जो है वर्गीकृत इसको किया जाता है। और इन जो है संस्थाओं के बीच जो है संबंध सीधे जो है ऊपर से नीचे तक जो है पदानुक्रमित जो है नहीं होते हैं। हालांकि गैर जो है आपका विभागीय जो सरकार होती है, एजेंसियां होती हैं और जो वैधानिक आपका परामर्शकर्ता जैसे अन्य संस्थाएं हो गए जिन्हें टाइप या फिर संस्था कहा जाता है, तो ये जो है शासन प्रणाली को जो है प्रभावित करती हैं। तो इस तरह से आपको लिख दीजिएगा। अगला यहाँ से देखेंगे थोड़ा सा और भी इसमें दिया कि जो है नियोजन की जरूरत जो है तब पड़ती है जब किसी काम को जो है पूरा करने के लिए कई विकल्प मौजूद हो। नियोजन की आवश्यकता कब पड़ती है? जब किसी कार्य को पूरा करने के लिए आपके पास एक नहीं बहुत सारे विकल्प आपके पास हो, तो ये जो है नियोजन की आवश्यकता तब पड़ती है। तो नियोजन का मतलब होता है कि उद्देश्यों का जो निर्धारण करना। नियोजन का मतलब क्या होता है? उद्देश्य की जो है पूर्ति करना, कौन सा आपका आयाम है, क्या करना चाह, चाह रहे हैं आप, तो उसकी पूर्ति करना और जो है उन उद्देश्यों को पाने के लिए जो सही तरीका विकसित करना कि हमको कोई कार्य करना है अपने जीवन में तो उसको कैसे जो है उसका उद्देश्य हम उसके क्या रहेंगे हमारे जीवन में और साथ में उसको हम कैसे उन उद्देश्यों को पूरा कर सके, तो ये जो तरीका होता है इसका, इसको विकसित करने का यही नियोजन कहलाता है। तो यह जो है सभी प्रबंधीय फैसलों जो है कार्रवाइयों को जो है विकसित करने से जो है जुड़ा हुआ है नियोजन। इस तरह से आपको लिख दीजिएगा। फिर अगला हम क्वेश्चन देखेंगे कि विकास से क्या तात्पर्य है, डेवलपमेंट क्या है। क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण। फिर इसके प्रभावित करने वाले कारक क्या हैं ये भी हम देखेंगे। तो विपाक जो है विकास जो होता है जिसको हम डेवलपमेंट कहते हैं, तो विकास जो है ये व्यापक शब्द है जिसका मतलब होता है समय के साथ जो है लोगों में होने वाला जो, जो कार्यात्मक जो फंक्शनल जो बदलाव होता है, जो चेंजेस होता है, यही आपका जो है विकास कहलाता है। यानी समय के साथ लोगों में जो चेंजेस आता है, जो उसके बदलाव आते हैं, ठीक है, उसके चाहे व्यवहार में बदलाव हो या फिर उसके लैंग्वेज या फिर उसके रहन सहन में बदलाव हो, तो ये जो चेंजेस आता है कम्युनिटी यानी समुदाय में, तो यही आपका जो है विकास कहलाता है। और विकास के जो है बहुत सारे मतलब हो सकते हैं। यहाँ से बहुत सारी परिभाषा नीचे लिखी हुई है कि विकास जो होता है ये लोगों के व्यवहार और लोगों के कार्यों में होने वाले जो बदलाव होते हैं, व्यक्ति जो होता है उसके जो व्यवहार होते हैं, उसके जो कार्य होते हैं, इसमें जो होने वाला चेंजेस होता है, जो बदलाव होता है, यही आपका जो है विकास कहलाता है। ये भी डिफिनेशन लिख सकते हो। और यह बदलाव जो जैविक और जो है पर्यावरणीय कारकों से जो है प्रभावित हो सकता है, जैसे कि मानव जो है आंखों का बढ़ना और दृष्टि का विकास होना, तो ये सब इसमें शामिल है। अगली परिभाषा भी उसी में दी हुई है कि किसी व्यक्ति की संरचना, किसी व्यक्ति की स्ट्रक्चर है, उसकी, उसके विचार है, ठीक है, और उसका व्यवहार में जो बदलाव होता है व्यक्ति के, तो यही आपका जो है विकास कहलाता है। और यह बदलाव जो जैविक और जो है पर्यावरणीय जो है पर, जो है इसके इफेक्ट से जो है ये प्रभाव से ये होता है।
और भी परिभाषा बहुत सारी लिखी है, जिससे कि जो है व्यक्ति जो विकास होता है ये जो है व्यक्तिगत हो सकता है, सामाजिक और आर्थिक क्षेत्रों में जो है उन्नत और सुधार की जो है ये सतत प्रक्रिया है। और इसमें जो है नए कौशल हासिल करना और ज्ञान का विस्तार करना और क्षमताओं को जो है निखारना, ये सब कुछ इसमें शामिल है। और इसमें और भी इसकी डिफिनेशन दी हुई है कि विकास का मतलब है लोगों के जो है आर्थिक जीवन में जो है सुधार हो और उसका जो है जीवन स्तर जो है ऊंचा हो और इसमें जो है शुद्ध जो है प्रति व्यक्ति आय जो है में वृद्धि होने के साथ साथ असमानता, गरीबी, निरक्षरता और जो है बीमारी जो है इसमें कम हो, तो यही आपका जो है विकास कहलाता है। तो यहाँ तक इसकी डिफिनेशन थी। विकास के जो है कुछ उद्देश्य, जैसे कि जो है ये इसका जो उद्देश्य रहता है विकास का, ये रहता है गरीबी को जो है कम करना, अंतर्राष्ट्रीय उपभोग स्तरों में जो है अंतर को जो है कम करना और पर्यावरण पर जो है बेहतर नियंत्रण करना और लोगों के जो है जीवन की गुणवत्ता में जो है सुधार लाना, इसके उद्देश्य रहते हैं विकास के। ठीक है, तो इतने आपको उद्देश्य लिख देना है अलग अलग थोड़ा सा नंबरिंग करके। यहाँ से इसको जो है प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, इस पर हम चर्चा करेंगे। तो अनुवा जो डेवलपमेंट होता है, जो विकास होता है, इसको प्रभावित करने वाले कारक बहुत से हैं, जैसा कि अनुवांशिकी। अब अनुवांशिकी आपको हेडिंग छोड़ना है, उसके अंतर्गत आपको लिखना है अनुवांशिकी कैसे इसमें जो है इसको प्रभावित करता है। तो अनुवांशिकी का मतलब होता है आपके जो माता पिता के जो विकास में, या मान लो कोई जो जीन्स है या फिर व्यक्तिगत कैसा है आपके माता पिता, तो ये जो है व्यक्ति का विकास उस पर जो है निर्धारित होता है अनुवांशिकी। ठीक है, और जब पर्यावरण कारक की हम बात करें तो इसमें जो है जलवायु संज्ञानात्मक उत्तेजना, आहार, मित्र, आवास की स्थिति, संक्रमण, प्रदूषण, ये सब जो है तनाव इसमें जो है शामिल है, ये भी प्रभावित करते हैं विकास को। और सामाजिक जो है आर्थिक परिस्थितियाँ ये भी इसको प्रभावित करते हैं। इसमें जो है गुणवत्तापूर्ण जो है शिक्षा, स्वास्थ्य जो है देखभाल तक जो है पहुंच, पारिवारिक जो है गतिशीलता, सांस्कृतिक जो है मानदंड और सामुदायिक समर्थन, ये सब कुछ जो है इसमें शामिल है। और सरकार का जो है भूमिका भी इसमें जो है महत्वपूर्ण इसका जो है प्रभावित करती है इसको, क्योंकि सरकार जो है विकास प्रक्रिया में जो है अग्रणी जो है भूमिका निभाती है। और जीवन शैली की हम बात करें तो जीवन शैली भी जो है विकास को प्रभावित करती है, क्योंकि जीवन शैली के जो है विकल्प जो है विकास की जो है क्षमता को जो है प्रभावित करती है। तो इस तरह से इसको प्रभावित करने वाले कारक आपको लिखना है। फिर लास्ट में क्वेश्चन आपका दिया कि फ्राइडमैन के जो है केंद्र परिधि मॉडल पर आके आपको लेख लिख देना है, क्वेश्चन ये भी महत्वपूर्ण है, चलेगा। इसके स्थान पर दूसरा क्वेश्चन कराएंगे कि मुन्नर जो है मेडल के जो सिद्धांत के आपको जो है समीक्षा करना, क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण, एग्जाम में हंड्रेड परसेंट फंसेगा, इसको देखो। तो मेडल ने जो है अपने सिद्धांत में जो है उन समस्त राष्ट्रीय और जो अंतर्राष्ट्रीय शक्तियों का जो उल्लेख किया है, ये जो मुल्डर का जो सिद्धांत है इसमें जो है इन्होंने जो है राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जो शक्तियां हैं, जो पावर है, उसका इन्होंने जो है उल्लेख किया है। उन्होंने जो है अल्प विकसित, जो अल्प विकसित है, जो यानी कम विकसित है देशों को जो है एक संचयी प्रक्रिया के जो है अंतर्गत रखा।
ये जो अल्प विकसित का मतलब होता है जिसमें जो है गरीबी स्वयं अपना जो है कारण बन जाती है कि जो है परावृत्त को इन्होंने दर्शाया। इस तथ्य को कोई भी जो है नहीं झुठला सकता है कि अल्प विकसित देशों में जो है दृढ़ता प्रतिष्ठित प्रभावों द्वारा जो है प्रसार प्रभाव जो है ये समाप्त कर दिए जाते हैं और राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय शक्तियाँ जो है प्रतिष्ठित आपका प्रभाव को मजबूत मजबूती देकर जो है क्षेत्रीय विषमताओं में जो है वृद्धि करती हैं और निश्चित तौर पर बाजार शक्तियों के जो है स्वतंत्र संचालन और जो है मुक्त बाजार ने जो है निर्धन देशों की जो है निर्यात क्षमता जो है कम कर दी है और इसके परिणाम स्वरूप जो है निर्धन देशों में जो है आयातों और निर्यातों के जो है मध्य व्यापक जो है अंतराल जो उत्पन्न हो गया है और इसमें जो है निर्धन देशों के लिए जो है विकास का कार्य अधिक महंगा और जो है जटिल बन गया है। और वर्तमान में जो है अधिकांश अल्प विकसित जो है राष्ट्र भुगतान और जो है शेष की जो है अनुकूलता से जो है पीड़ित हैं और इसमें जो है इसके पास जो है विदेशी मुद्रा भंडार की जो है कमी भी है और तकनीकी के लिए जो है विकसित देशों पर जो है निर्भर रहते हैं। तो इस तरह से आपको इस नियम को परिभाषा लिख दीजिएगा। पूरा मैंने पेपर सॉल्व करा दिया, इतना ही क्वेश्चन था। आपका जो है geography ba 5th semester geography paper है, ठीक है। मैंने सभी सब्जेक्ट का जो है इसी तरह मैंने पेपर सॉल्व करा रखा है और साथ में मैंने जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का भी वीडियो दे रखा है। इसमें आपका जो पेपर पढ़ना रहता है analytic ability and digital awareness 5th semester में, उसकी मैंने क्लासेस जो है चैप्टर वाइज मैंने करा दी हैं, आप जाकर जरूर वॉच कीजिएगा। सारी मैं Playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा या फिर मेरे चैनल भी आप जाकर जो है तैयारी कर सकते हैं। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो भी जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, क्योंकि मैं सिर्फ बी ए बी एस सी के सेमेस्टर की एग्जाम की तैयारी कराता हूँ, जिसके अंदर अपने एग्जाम में आप अच्छे मार्क्स ऑब्टेन कर सकते हैं। चलिएगा, मिलता हूँ वीडियो के लिए, तब तक सभी को thank you for watching this video.